आज पहला मुकाबला था उस्टेले दोरे का अच्छा उमीद यह थी कि भारत जीतेगा हालाकि टार्गेट थोड़ा मुश्किल था अक्री उबर तक 13 रन भी आ गए यह मैच भारत को जीतना चाहिए था चार रन से हार गए चार रन से भारत इस टी-20 मुकाबले को हारा है मैच पूरा देखते हैं कैसा आपको लगा आपको हालेट्स भी दिखाते हैं हरवजन सिंग और मदन जी दोनों मेरे साथ भी रहेंगे क्योंकि कई एहम सवाल है आज भारती क्रिकेट टीम के मसलन विराठ कोली जो दुनिया के सबसे बड़े बले बास है क्या उनको अपना नमबर 3 टी-20 में केल राहूल को देना चाहिए केल राहूल की मदद हो जाएगी लेकिन टीम का क्या उससे नुकसार नहीं है योजवें में उठाएंगे लेकिन भजो सबसे पहला सवाल तो यही है कह सकते हैं कि वह क्या क्रिकेट हुई मजा आ गया चार रंग से भारत हा रहा रहा आस्ट्रेलिया भारत भी अच्छा खेला मैं तो यह कह रहा हूँ कि इतनी गलतियां करने के बावजूद अगर भारत सिर्फ एक गेंज से मैच हा रहा है तो तो हार ज्यादा चुपनी चाहिए जी बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि भारत यह मैच जीत सकता था और बहुत करीब था जीत के बट गलतियां काफी हुई है जैसे आपने का है कि वराट कोली का नंबर चार पे आना जो कि वर्ल्ट के सबस में सबसे ज्यादा रन बनाएं तो उनका नंबर चार पे आना मुझे तो कोई जचा नहीं है और समझ से भी मेरे परे है और कहीं न कहीं उस चीज से उनको दूर नहीं होना चाहिए क्योंकि नंबर तीन अगर वो नहीं खेलेंगे न तो उनके बैटर कोई और हो नहीं सकता क चाहिए कि उससे बैटर कोई और कोई काम करते हैं तो एक तो बात वो होगए तो दूसरी आपने बात करी थी कि वहां कुनाल पंडिया अगर चार ओवर करते हैं बहुत ज़ादा रन देते हैं आपने कहां फिंगर स्पिनर अस्ट्रेलिया में इतने काम्याब नहीं होते हैं अगर आप spin कराने की कोशिश नहीं करोंगे अगर आप पकड़ी तो ऐसे ही है बड़ आप डाल तेजी रहे हो तो फिर आप मससला हल नहीं कर रहे हो मसला लजा रहे हो टीम के लिए तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि चहल को ना खिलाना भी जो उनकी कमी खली है क्योंकि चहल एक ऐसे बॉलर है जिन्होंने मैक्सवेल को बहुत बार आउट किया चाहे वो आईपेल की बात हो या टी-ट्वेंटी इंडिया वर्सेज ऑस्ट्रिलिया की अगर जितनी बार वो खेले हैं तो चहल ने बहुत बार मैक्सवेल को आउट किया है कहीं वो गलतियों की गुझाइश कम होती तो यह मैच हमारे हाथ में था बिल्कुल सही का आपने बिल्कुल सही का मदन जी भी है पहले फड़ा-फड़ से आपको मैच दिखा देते हैं कि कैसे हाथ है सुनेहरा मौगा भारत गवा बैठा है क्योंकि देखिए जो भी है य हार गई टीम इंडिया जीत के करीब आकर हिम्मत हार गई टीम इंडिया पहले शिखर धवन ने 76 रन बना कर मजबूत नियू रखी फिर रिशब बंत और दिनेश कार्तिक ने 51 रन की साजहदारी कर जीत की उम्मिदें जमा रखी सवाल ये भी है कि आखिर विराट कोहली ने क्यों छोड़ा अपना बैटिंग ओडर आखिर विराट कोहली ने क्यों रहुल को नंबर तीन पर भेजा 12 ओवर के बाद 30 गेंद में चाहिए थे 65 रन 14 ओवर में टाई से लूट लिए 25 रन इतनी पास आके आ रहे हैं ने देखिए जो और वजन ने का है बिल्कुल ठीक है क्योंकि क्योंकि एक बातों में कहने जहाँ कि जैसे रिसम अपना सुरी इसका शिकर दमन बैटिंग का रहे थे पहले बॉल से लेके तिल जब तक उन्होंने बैटिंग किया बॉल बालिंग क जब हम शो कर रहे थे कि कुनाल पांडे है को कि लास्ट मैच जब मैंने जिए खा बड़े गौर से देखा था मैंने इसका अगेंस वेस्ट इंडी बिल्कुल लगा कि ये बिल्कुल ऐसा कोई बॉलर है जहां पर ये टर्न करा पाएगा बैसे इस्वेलियन विकर टर्न नही बहुत लंबी होती है काफी ज़्यादा होती है मेरिकल सत्तर असी या सौ के करीब होती है ये थोड़ा सा विचार ये निए कि वो क्लियर नहीं कर सकते है पर ये है कि गेम प्लैन के अंदर आप दो रहना चाहिए कि मैं ये कर दो लेकि बचू जो आज शॉर्ट में सहलेगी ने मैं भजू मैं मैं रिश्व पंद का सवाल कर रहा था कि बार बार वही गलती क्या भारत की टीम इस बात को सहेगी जी विकी पाजी सौरी मुझे यहां पर आवाज कम आ रही है पर मैं आपका सवाल समझ गया हूँ कि आपने बात करी है कि रिश्व पंद बार बार वही गलती दोरा रहे हैं जो कि कोई अंडर 19 का बच्चा करता हो और उसको सिखाया जाता है कि ऐसे शौट नहीं खेलने हैं आप मैच को क्लोस तो लेके आज खतम नहीं कर पा रहे हो क्योंकि आपमें टैलेंट है आप इसलिए टीम में हो और सबको पता है कि आपमें कितनी क्षमता है आप मैच जिता सकते हो पर अभी अभी तक आपने कोई ऐसा मैच जिताया नहीं हो और स्पेक्टेशन ना जब टीम में आ जाते हो उसके बाद ये बन जाती है कि आप मैच को खतम करिए ये जो आज उन्होंने शौट खेला वो शौट ऑन तो नहीं था क्योंकि उनकी वो स्ट्रेंथ नहीं ह उनकी स्ट्रेंथ है सामने खेलना और मिडविकेट की तरफ अगर वो बड़े शौट लगाते हैं तो मुझे लगता है कि ज़्यादा सक्सेस्फुल होते हैं कहीं ना कहीं ना वो कोई ऐसे अतरंगी शौट जब खेलते हैं तो वो आउट हो जाते हैं वो अपनी टीम को फसा के लिए रुक रहा हूं ब्रेक के बाद चर्चा जारे भी आएगी लेकिन एक बार फिर तमाम सवाल और विस्तार से आठ वजे यूट्यूब चैनल स्पोर्ट्स तक पर आपके सवाल लिये जाएंगे क्योंकि हार भूली नहीं चाहिए थी और बड़ा सवाल यह है क्या वि